Namak ka daroga, मुंशी प्रेमचंद की कहानी। जब नमक का नया विभाग बना और ईश्वर प्रदत्त वस्तुओं के व्यवहार करने का निषेध हो गया तो लोग चोरी छिपे इसका व्यापार करने लगे। अनेक प्रकार के छल प्रपंचों का सूत्र प्राप्त हुआ। कोई घूस से काम निकालता तो कोई चालाकी से। अधिकारियों के पौ बारह थे। पटवारी का सम्मानित पद छोड़ छोड़कर लोग नमक विभाग में प्रवेश लेने के लिए, वहां दरोगा पद पाने के लिए ललचते थे। वंशीधर रोजगार की खोज में निकल पड़ा। उनके पिता एक अनुभवी पुरुष थे। समझाने लगे, बेटा, घर की दुर्दशा देख रहे हो, ऋण के बोझ से दबे हुए हैं हम, लड़कियां ब्याह योग्य हो गई हैं, नौकरी में ओहदे की ओर ध्यान मत देना, ऐसा काम ढूंढना जहां कुछ ऊपरी आय हो। मासिक वेतन तो पूर्णमासी का चांद होता है, जो एक दिन दिखाई देता है और घटते घटते लुप्त हो जाता है। ऊपरी आय बहता हुआ सोत्र है, जिसे सदैव प्यास बुझती है, तो तुम ऊपरी कमाई पर कार्य करना। इस उपदेश के बाद पिताजी से आशीर्वाद ले लिया। वंशीधर एक आज्ञाकारी पुत्र थे। उन्होंने अपने पिता से आशीर्वाद लिया और नौकरी की तलाश में निकल पड़े। उन्होंने ये बात ध्यान से सुनी और घर से चल पड़े। अच्छे शकुन से चले थे, जाते ही नमक विभाग के दरोगा पद पर प्रतिष्ठित हो गए। वेतन अच्छा था और ऊपरी आय का तो ठिकाना न था। वृद्ध मुंशी जी को सुख संवाद मिला तो वो फूले न समाये। जाड़े के दिन थे और रात का समय था। नमक के सिपाही, चौकीदार सभी निद्रा में मस्त थे। मुंशी वंशीधर को यहाँ आए अभी छह महीने से अधिक नहीं हुए थे, लेकिन इस थोड़े से समय में उन्होंने अपनी कार्यकुशलता और उत्तम आचरण से अफसरों को मोहित कर लिया था। अफसर लोग उन पर बहुत विश्वास करने लगे थे। नमक के दफ्तर में एक मील दूर की ओर जमुना नदी बहती थी। उस पर नावों का एक पुल बना हुआ था। दरोगा जी किवाड़ बंद किए हुए मीठी नींद में सो रहे थे। अचानक आंख खुली तो नदी के प्रवाह की जगह गाड़ियों की गड़गड़ाहट तथा मल्लाहों का कोलाहल सुनाई दिया। उठ बैठे। इतनी रात गए गाड़ियां नदी के पार क्यों जाती हैं? अवश्य कुछ न कुछ गोलमाल है। वर्दी पहनी, तमंचा जेब में रखा और बात ही बात में घोड़ा बढ़ाया और नदी के पार चले।
गाड़ियों की एक लंबी कतार पुल पार कर रही थी। डांट कर पूछा, किसकी गाड़ी है? थोड़ी देर तक सन्नाटा रहा। आदमियों में कुछ कानाफूसी हुई। तब आगे वाले ने कहा, पंडित अलोपीदीन की। फिर, कौन पंडित अलोपीदीन? तादागंज के मुंशी वंशीधर चौंके। पंडित अलोपीदीन इस इलाके के सबसे प्रतिष्ठित जमींदार थे। लाखों रुपए का लेन देन करते थे। इधर छोटे से बड़े ऐसे कौन थे जो उनके ऋणी न हो? अंग्रेज अफसर उनके इलाके में शिकार खेलने आते हैं और उनके मेहमान होते थे। मुंशी जी ने पूछा, गाड़ी कहाँ जाएँगी? तब उत्तर मिला, कानपुर। लेकिन मुंशी जी ने जब उनसे पूछा तो सब में सन्नाटा छा गया। दरोगा साहब का संदेह और बढ़ा। वे ज़ोर से बोले, हम पूछते हैं, इनमें क्या लदा है? जब इस बार कोई उत्तर ना मिला तो उन्होंने घोड़े को एक गाड़ी से सटाकर बोड़े को टटोला। भ्रम दूर हो गया, ये नमक के ढेले थे। दूसरी तरफ़ पंडित अलोपीदीन अपने सुंदर से सजीले रथ पर सवार होकर कुछ जागते और कुछ सोते चले आ रहे थे। अचानक एक गाड़ीवान ने आकर घबराते हुए जगाया और बोले, महाराज, दरोगा ने गाड़ी रोक दी है और घाट पर खड़े आपको बुला रहे हैं, हमारी गाड़ियों को नहीं जाने दे रहे हैं। पंडित अलोपीदीन को अपने लक्ष्मी पर अखंड विश्वास था। उन्हें ऐसा लगता था कि न्याय और नीति सब लक्ष्मी के ही खिलौने हैं। इन्हें वे जैसे चाहें वैसे नचाती हैं। यहाँ तक कि स्वर्ग में भी लक्ष्मी का ही राज चलता है। वो लेटे ही लेटे गर्व से बोले, चलो हम आते हैं। यह कहकर पंडित जी ने पान के बीड़े खाए, फिर लिफाज ओढ़े दरोगा के पास आकर बोले, बाबूजी, आशीर्वाद, कहिए हमसे ऐसा कौन सा अपराध हुआ कि गाड़ियाँ रोक दी गई हैं? वंशीधर रुखाई से बोले, सरकारी हुक्म। अलोपीदीन ने हंसकर कहा, हम सरकारी हुक्म को नहीं जानते और ना ही सरकार को। हमारे सरकार तो आप ही हैं। हमारा और आपका तो घर का मामला है। हम कभी आपसे बाहर हो सकते हैं भला? अपने व्यर्थ ही कष्ट उठाया। यह तो नहीं हो सकता कि इधर से जाएँ और आपको भेंट न चढ़ाएँ। मैं तो आपकी सेवा में स्वयं ही आ रहा था।
वंशीधर का इस पर कोई प्रभाव न पड़ा। ईमानदारी बेचते फिरते हैं, आप इस समय हिरासत में हैं। आपका कायदा के अनुसार चालान होगा, मुझे अधिक बातों की फुर्सत नहीं है। और उन्होंने कहा, जमंदार बदलू सिंह, तुम इन्हें हिरासत में ले चलो, मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ। बदलू सिंह खड़े खड़े अपने मन में दरोगा को गालियां दे रहा था। दरोगा ने फिर से कहा, इन्हें गिरफ्तार करो, मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ। पंडित अलोपीदीन स्तंभित हो गए। गाड़ीवानों में हलचल मच गई। पंडित जी के जीवन में कदाचित यह पहला ही अवसर था कि ऐसी कठोर बातें सुननी पड़ी। बदलू सिंह आगे बढ़ा। पंडित जी ने धर्म को धन का ऐसा निरादर करते कभी न देखा था। विचार किया कि यह अभी अल्हड़ लड़का है, मोह माया के जाल में अभी नहीं पड़ा। बहुत दीन भाव से बोले, बाबूजी साहब ऐसा ना कीजिए, हम मिट जाएंगे, इज्जत धूल में मिट जाएगी। हमारा अपमान करके आपके हाथ क्या आएगा? हम किसी तरह आपसे बाहर थोड़ी ना है। वंशीधर ने कठोर स्वर में कहा, हम ऐसी बातें नहीं सुनना चाहते। अलोपीदीन ने जिस सहारे को चट्टान समझ रखा था वह पैरों के नीचे से खिसकता हुआ मालूम हुआ। स्वाभिमान और धन ऐश्वर्य की कड़ी चोट लगी, किंतु अभी तक धन की शक्ति पर उन्हें पूरा भरोसा था। अपने मुख्तार से बोले, लाला, एक हजार का नोट बाबू साहब को भेंट करो, आप इस समय भूखे सिंह हो रहे हैं। वंशीधर ने गरम होकर कहा, एक हजार नहीं, मुझे एक लाख भी सच्चे मार्ग से नहीं हटा सकेगा। वंशीधर ने अपनी जमादार को ललकारा। बदलू सिंह मन में दरोगा को गालियां देता हुआ पंडित अलोपीदीन की ओर बढ़ा। पंडित जी घबराकर दो तीन कदम पीछे हटे। अत्यंत दीनता से बोले, बाबू साहब, ईश्वर के लिए मुझ पर दया कीजिए, मैं पच्चीस हजार पर निपटारा करने को तैयार हूँ। असंभव बात, तीस हजार पर भी नहीं, किसी तरह भी संभव नहीं। क्या चालीस हजार पर हो सकता है? चालीस हजार नहीं, चालीस लाख पर भी असंभव है। बदलू सिंह, इस आदमी को अभी हिरासत में ले लो, मैं अब एक शब्द नहीं सुनना चाहता। धर्म ने धन को अपने पैरों तले कुचल डाला। अलोपीदीन एक हष्ट-पुष्ट मनुष्य को हथकड़ी लिए अपने तरफ देखकर मूर्छित होकर गिर पड़े। दुनिया सोती थी, फिर भी दुनिया की जीभ जागती है।
दूसरे दिन पंडित अलोपीदीन अभियुक्त होकर कांस्टेबल के साथ हाथों में हथकड़ी, हृदय में ग्लानि, क्षोभ भरे लज्जा से गर्दन झुकाए अदालत की तरफ चले। सारे शहर में हलचल मच गई, किंतु अदालत में पहुंचने में देर थी। पंडित अलोपीदीन इस अगाध वन के सिंह थे। सभी लोग विस्मित हो रहे थे, इसलिए नहीं कि पंडित अलोपीदीन ने यह कर्म किया, बल्कि इसलिए कि वे कानून के पंजे में कैसे आए। बड़ी तत्परता से इस आक्रमण को रोकने के लिए वकीलों की एक सेना तैयार की गई। न्याय के मैदान में धर्म और धन के युद्ध ठन गए। वंशीधर चुपचाप खड़े थे। उनके पास सत्य के सिवा कोई बल न था, न स्पष्ट भाषण, अतिरिक्त कोई शास्त्र गवाह, किंतु लोभ के डांडाओल। यहाँ तक कि मुंशी जी को न्याय भी अपनी ओर कुछ खिंचता हुआ दिखाई पड़ा। वह न्याय का दरबार था, परंतु उसके कर्मचारी पक्षपात पर नशा बनाए हुए थे। पक्षपात और न्याय का कैसा मोल! जहाँ पक्षपात हो वहाँ न्याय की कल्पना भी नहीं की जा सकती। मुकदमा शीघ्र ही समाप्त हो गया। डिप्टी मजिस्ट्रेट ने अपनी तजवीज़ में लिखा, पंडित अलोपीदीन के विरुद्ध दिए गए प्रमाण निर्मूल और भ्रामक है। वे एक बड़े भारी व्यापारी हैं। वे थोड़े लाभ के लिए ऐसा काम थोड़ी न करेंगे। यद्यपि नमक के दरोगा मुंशीधर की अधिक दोष नहीं, लेकिन वह बड़े खेद की बात है कि उसकी विचारहीनता के कारण एक भले मानुष को दुख झेलना पड़ा। जब मुंशी वंशीधर बाहर निकले तो चारों तरफ से उनके ऊपर व्यंगों की वर्षा होने लगी। आज उन्हें संसार का एक खेदजनक विचित्र अनुभव हुआ। न्याय और विद्वता, लंबी चौड़ी उपाधि, बड़ी बड़ी दाढ़ी और ढीले चुंगे एक भी सच्चे आदर के पात्र नहीं है। वंशीधर ने धन से बैर मोल लिया था, उसका मूल्य चुकाना अनिवार्य था। बड़ी कठिनता से एक ही सप्ताह बीता था कि मुअत्तली का परवाना आ पहुंचा। कर्तव्य परायणता का दंड मिला। बेचारे भग्न हृदय, शोक और खेद से व्यथित घर को वापस चले। बूढ़े मुंशी जी तो पहले से कुड़बुड़ा रहे थे कि चलते चलते इस लड़के को समझाया था, लेकिन इसने एक न सुनी, अपनी मनमानी करता है, ईमानदार बनने चले थे, पढ़ना लिखना सब अकारथ है। इसे कुछ ही दिनों बाद जब मुंशी वंशीधर घर पहुंचे तो बूढ़े पिता के मुअत्तली का समाचार सुना और सिर पीट लिया। बोले, जी चाहता है तुम्हारा और अपना सिर एक में मिला के फोड़ दूं। वृद्ध माता को भी दुख हुआ। पत्नी ने तो ढंग से बात तक न की। इस प्रकार एक हफ्ता बीत गया। संध्या का समय था। बूढ़े मुंशी जी बैठे राम नाम की माला जप रहे थे।
इसी समय उनके द्वार पर सजा हुआ एक रथ आकर रुका। कई नौकर कंधों पर लाठियां रखे थे। मुंशी जी अगवानी करने दौड़े। देखा तो पंडित अलोपीदीन है। उन्होंने झुककर दंडवत लल्लो पल्लो चप्पू करने लगे। हमारा भाग्य उदय हुआ जो आपके चरण इस दरबार पर आए। हमारे पूज्य देवता हैं आप। आपको कौन सा मुंह दिखाएं? क्या करें, लड़का अभागा कपूत है, नहीं तो आपसे क्यों मुंह छिपाना पड़ता। ईश्वर भले ही निसंतान काहे न रखे, लेकिन ऐसी संतान न दे। अलोपीदीन ने कहा, नहीं नहीं भाई साहब, ऐसा न कहिए। मुंशी जी ने चकित होकर कहा, ऐसी संतान को और क्या कहा जा सकता है। अलोपीदीन ने वात्सल्य स्वर में कहा, कुल तिलक और पुरुषों की कीर्ति उज्जवल करने वाले संसार में धर्मपरायण मनुष्य आज भी हैं। मुझे इन पर बहुत गर्व है जो धर्म पर अपना सब कुछ अर्पण कर देते हैं। पंडित अलोपीदीन ने वंशीधर से कहा, दरोगा जी मुझे खुशामद न समझिए। खुशामद करने के लिए मुझे कष्ट उठाने की जरूरत न थी। उस रात आपने अपने अधिकार बल से मुझे हिरासत में लिया, किंतु आज मैं स्वेच्छा से आपकी हिरासत में आया हूँ। मैंने सबको अपना और अपने धन का गुलाम बनाकर छोड़ दिया। मुझे आज्ञा दीजिए कि मैं आपसे कुछ विनय करूं। वंशीधर ने अलोपीदीन का सत्कार किया, लेकिन स्वाभिमान सहित। उन्हें क्षमा प्रार्थना की चेष्टा नहीं की। उन्हें तो अपने पिता की यह ठकुर सुहाती की बात असह्य सी प्रतीत हुई, पर जब पंडित जी की बातें सुनी तो मन का मैल दूर हो गया। पंडित जी की ओर उड़ती हुई दृष्टि से सद्भाव से बोला, गर्व से अब लज्जा के सामने सुर झुकाए हुए, शर्माते हुए, आपकी उदारता कैसे कहूँ? मुझसे जो विनय हुई उसको क्षमा कीजिए। मैं धर्म की बेड़ी में जकड़ा हुआ था, नहीं तो मैं तो आपका ही दास हूँ। अलोपीदीन ने विनती भाव से कहा, नदी तट पर आपने मेरी प्रार्थना स्वीकार नहीं की थी, किंतु आज आपको करनी पड़ेगी। वंशीधर बोले, मैं किस योग्य हूँ, किंतु जो सेवा मुझसे हो सकेगी उसमें त्रुटि नहीं होगी। अलोपीदीन ने एक स्टंप लगा हुआ पत्र निकाला और उसे वंशीधर के सामने रखकर बोले, इस पद को स्वीकार कीजिए और अपने हस्ताक्षर कर दीजिए। जब तक यह सवाल पूरा न कीजिएगा मैं द्वार से हटने वाला नहीं हूँ। मुंशीधर ने उस कागज को पढ़ा, आंखों में आंसू भर आए। पंडित अलोपीदीन ने उन्हें अपनी सारी जायदादी का अस्थायी मैनेजर नियुक्त किया। छह हजार मासिक वेतन के अतिरिक्त रोजाना खर्च अलग, सवारी के लिए घोड़ा, रहने के लिए बंगला, नौकर चाकर मुफ्त। कंपित स्वर में बोले, पंडित जी मुझमें इतना सामर्थ्य नहीं कि मैं आपकी उदारता की प्रशंसा कर सकूं, किंतु ऐसे उच्च पद के योग्य मैं नहीं हूँ। अलोपीदीन हंसकर बोले, मुझे इस समय अयोग्य मनुष्य की ही जरूरत है। मेरी इस विनती को स्वीकार कीजिए। अलोपीदीन ने कलम निकाली, उसे वंशीधर के हाथ में देकर बोले, न मुझे विद्वता की चाहत है और न ही अनुभव की, न कार्य कुशलता की। इन गुणों का खूब परिचय मैं पा चुका हूँ। अब सौभाग्य और सुवर्ण ने मुझे वो मोती दे दिया है जिसके सामने योग्यता, विद्वता की चमक फीकी पड़ गई है। यह कलम लीजिए, अधिक सोच विचार न कीजिए, हस्ताक्षर कर दीजिए। मेरी ईश्वर से यही प्रार्थना है कि आपको सदैव वही नदी के किनारे वाले बैमुरव्वत उद्दंड, कठोर परंतु धर्मनिष्ठित दरोगा बनाए रखे। वंशीधर की आंखें ढबढबा आई। हृदय में संकुचित पात्र में इतना एहसान न समा सका। एक बार फिर पंडित जी की ओर भक्ति और श्रद्धा की दृष्टि से देखते हुए, कांपते हुए हाथ से मैनेजरी के कागज पर हस्ताक्षर कर दिए। अलोपीदीन ने प्रफुल्लित होकर उन्हें गले लगा लिया। तो आज की वीडियो में इतना ही। हम नेक्स्ट डे आपसे फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching my video.